हिरन्य बरडाम हरडीम सुवर्ड रजतस्त्रजाम चंद्राम हिरन्य महीम लक्षमीम जातवेदो मावह नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज हम 2020 ब्रिश्चिक लगने वालों का भविस्चिफल बताने जा रहे हैं आपकी कुंद्ली अगर ब्रिश्चिक लगन की बनती है तो कैसा रहेगा 2020 आपके लिए आये जानते हैं ब्रिश्चिक लगन की कुंद्ली है तो कैसे जानेगे आठ नमबर अगर आपके लगन कुंडली के प्रथम भाव में यानि कि पहले खाने में आठ नमबर लिखा है तो आपकी कुंडली बनती है ब्रिश्चिक लगन की और ब्रिश्चिक लगन ये लगन के स्वामी लगनेस कौन है इनके स्वामी है मंगल देवता मंगल जो की रक्त का कारक है मंगल जो की लाल कलर यानि की रेड रंग का कारक है तो अगर रेड कलर का कारक है मंगल रक्त का कारक है मंगल युद्ध का कारक है मंगल चोड चपेट दुरगटना एक्सिडेंट जो होते हैं उनका कही न कही कारण मंगल और सनी बनता है तो मंगल का बिसेस भूंका जैसे कि अभी बरतमान में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो बरतमान में मंगल का गोचर चल रहा है बरतमान दिरों में गोचर की स्थिति आपको प्रगटकी थी एक वीडियो के भाब में, तो वीडियो में मैंने बताया था कि मंगल की गोचर से किस राशी को दुरगटना एक्सिडेंट इत्यादी चोट चपेट की दिक्कते सामने आएगी तो ऐसा मैंने उसमें बताया था, ऐसा ही मैं तमाम वी करते आप शेयर करते तो इसी से हमारा यह प्रसंदता बनी रहती है और हम आपको जानकारी देते रहते हैं तो अगर अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कीजिए और ब्रिश्चिक लगन की हैं तो सबसे पहले आपको मंगल से सम्मंदित चीजह बताते हैं, मंगल और आपका ग्रहों का गोचर रहे अपके उसमें किसी प्रकार से डौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो उसमें निस्चती आपको लाम मिल ले जा रहा है और वही अगर आपको किसी ब्यवसाय में नया इन्वेस्ट करना चाहते हैं या आप भूमी इत्यादी का क्रे विक्रे का कारे करना चाहते हैं तो उसमें आपको पैसे दिक्कत कर रहेते हैं मतलब पैसे नहीं मिल रहे हैं और वो पास नहीं हो रहा था बेंक से तो वो भी पास हो जाएगा इस समस्या है काफी हलुगी लेकिन एक समस्या आपकी हो सकती है वो समस्या है आपको पेड सम्मंदित रोग हो सकते हैं पाचन तंत्र में कोई कमी हो सकती है 2020 में और अप्रेल के महीने वे ये समस्या को ज़्यादा ही आतको देखने को मिलेगी कि मसाले तली चीजें आपको ज़्यादा खायेंगे तो वहाँ पे नुकसान देखने को मिलेगा वही आपके साधी के योग भी 2020 में आपके लिए बनते हुए दिखाय दे रहे हैं और संतान के योग भी यहाँ पर बनते हुए दिखाय दे रहे हैं अप्रेल से लेकर के जुलाई तक आपके लिए बहुत ही अच्छे योग हैं संतान के पत्ति ये लिए और अब वही बात करें हम सिक्षा समद्धी तो सिक्षार्तियों के लिए विद्यार्तियों के लिए बहुत ही अच्छा समय है 2020 में लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान देना है पड़ाई पर क्योंकि आपके मित्र आपके सहयोगी आपके साथ में कुछ गलत भी कर सकते हैं उससे आपको सजेद रहना है तो सहयोगीों का साथ मिले उन सहयोगीों का साथ मिले ऐसा आपको उपाय करना चाहिए ना कि ऐसे सहयोगीों के साथ रहना है जो आपका सहयोग तो नाम मात्र भी न करें और आपका फायदा उठाएं ऐसे लोगों का साथ हो सायोग ना लें और वही अब बात करें हम आपके भागे का साथ कितरा मिलेगा आपको तो अनुवान और परसेंटेज के मामले में लगबग 18% आपको लाव मिलेगा यानि कि लाव बहुत ही कम मिलने वाला है तो ये जो ला सफलता आपको मिलती चली जाएगी कारे चेत्र में आपके उन्निती होगी और धन के मामलों के जो भी कारे रुके हुए थे अभी तक वो 2020 में पूरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं आसा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल पर नए आया हैं तो सब्सक्राइब कीजिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार